Adaptive Delta Modulation Transmitter and Receiver देखे लास्ट टाइम जब हमने Adaptive Delta Modulation किया था उसमें हमने ये किया था कि ये क्या होता है जो Delta Modulation है उसके जो Overflow Load की वज़ा से, Slope Overflow की वज़ा से और Granular Noise की वज़ा से जो Disadvantage थी उसके उसको Overcome करने के लिए Adaptive Delta Modulation किया था इसमें क्या होता है कि जो Step Size होता है वो Vari करता है Variable होता है उसमें Variations होती है Input Signal के According देखिए तो अब इसमें हम Transmitter और Receiver कर रहे हैं सबसे पहले हम देखेंगे कि Adaptive Delta Modulation का Transmitter Transmitter में क्या होगा कि सबसे पहले Sample Input जाती है जो Input होती है वो X N T S होगी ये जो Input है इसके इसके इनेक्स्ट पार्ट है जो की एक Accumulator होता है और एक Delay Circuit जिसमें लगा होता है और एक Summer लगा होता है ये जो पार्ट है डॉटिर लाइन में जो है ये हमारे Accumulator को शो करेगा और दूसरा होता है One Bit Quantizer यहाँ पर क्या होगा कि Transmitter की बाद कर रहे हैं तो क्या होगा कि Step Size Increase और Decrease होता है जो Depend करता है One Bit Quantizer Output पे अगर एक Bit Quantizer Output हाई होती है तो जो Step Size है वो Double हो जाता है जो Next Step Size आएगा वो Double हो जाएगा Previous के Comparison में और अगर One Bit Quantizer Output Low होती है तो Step Size Reduce हो जाता है Next Step के लिए अगर Next Step Low होता है तो वो Reduce हो जाता है तो इस तरह से यह Work करता है Last Topic में हमने इसकी waveforms की थी अब यहाँ पे Sample Signal जाता है Sample Input अब क्या होगा कि यह तो One Bit Quantizer है जिससे Output One Bit की आएगी क्या Increase हो और Increment और Decrement लगती है यहाँ से जो Output आती है यह Output देखिए यहाँ पे जो होगी यह En Ts जो की Error को Show करेगी यानि जो Previous और जो Present Input है उन दोनों का Difference जो की En Ts होगा जो की Error से Show किया जाएगा और Quantizer Output जो आएगी One Bit Quantizer Output उसको B N Ts समर पे Provide कर दिया जाएगा आगे Un Ts जाएगा Un Ts क्या Show करता है जो की Present Sample Approximation है अब यहाँ से डिले से जाएगा तो Un-1 Ts जाएगा लेखिए यह जो सरकिट है और यहाँ से डिले से जाने के बाद एक तो Un-1 Ts जाएगा और एक यहाँ पे जाएगा जो की होगा X-N Ts इन दोनों का जो डिफ्रेंस होगा वो अब इसके इलावा इसमें एक और सरकिट चुड़ा होता है यह जो सरकिट है यह कमबेटली डाल्टा मोडूलेशन का है लेकिन क्योंकि एडप्टिव डाल्टा मोडूलेशन में इंक्रिमेंट और डिक्रिमेंट होती है वेफ़र्म के एकोर्डिंग step size ने तो इसके साथ logic for step size control circuit connected होता है जो कि यहां पर होगा यानि यहां से यहां से जो आउटट आएगी वो लोजिक step size control पर जाएगी जो कि step size को control करेगी और कौंटिजर सरे फिर आउटपुट पर आएगी आएगे इस तरह से adaptive data modulation का transmitter work करता है जिसमें जो delta होता है उसके variable steps होते है variable size होते हैं अब next देखते हैं receiver receiver में देखिए receiver में क्या होता है कि जो input उठाती है receiver पे उस पे logic for step size control connected होता है पहले ही जो कि क्या करेगा step size को control करेगा और उसके बाद वो जाएगा हमारे summer पे सम करेगा जो कि और वो किस चीज को सम करेगा यह connected होता है हमारे जो accumulator यह dotted line है यह accumulator को show करती है यानि कि जो भी हमारा signal आ रहा है पीछे से जो logic step size control से आया है यहाँ पे और जो delay ts से आया है वहां से जो इसके output से delay ts से आता है इन दोनों को plus करेगा और फिर उससे low pass filter में provide करेंगे low pass filter क्या करता है low frequencies को pass करता है उसकी particular limit तक यानि कि adaptive delta modulation में यह इसके receiver का जो डाइगराम है इसमें जो first portion है वो step size control करता है जो भी incoming bits आती है और यह same जो एक वैसे process follow करता है जैसे transmitter पे होता है तो क्या होगा कि low pass filter pass करेगा low frequency को जो उसकी maximum cut of frequency होगी और original signal को produce करेगा low pass filter की output पे यह receiver होता है adaptive delta modulation transmitter का इसकी waveforms हम delta adaptive delta modulation में कर चुके हैं यह वो कैसे उसका size vary करता है कैसे size increase होता है और decrease होता है slowly increment or slowly decrement waveform के according thank you इस video को देखने के लिए thank you और जाधा अपडेटिंग वीडियो के लिए आप हमाल चनल लर्न इंग्रो पर subscribe कर सकते हैं